हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Sachin education hub पर। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं Perquisities. तो अगर आपने मेरी लास्ट वीडियोस को देखा है तो आपको ये चीज़ पता होगी कि Perquisities में मैंने टॉपिक ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया हुआ है। तो वहाँ पे मैंने दो मेन Perquisities के बारे में बात करी थी, that is rent free accommodation वाला और साथ में मोटर कार वाला। तो जो दो मेन थे वो मैंने ऑलरेडी कवर कर दिए विद प्रैक्टिकल इलस्ट्रेशंस के साथ, ताकि आपको वो चीज़ क्लियर हो जाए, क्योंकि वो हर क्वेश्चन में आपको मिलने ही वाली है। लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे Perquisities होते हैं जो एक एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को देता है और जिसकी हमें कैलकुलेशंस करनी पड़ सकती हैं एक क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। तो वो कौन कौन से हैं उसके बारे में आज हम डिटेल में पढ़ने जा रहे हैं, तो करेंगे स्टार्ट। लेकिन उससे पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दोस्तों कि अगर आपको कोई भी नोट्स किसी भी कॉमर्स सब्जेक्ट से रिगार्डिंग चाहिए, आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। जो चैनल का लिंक है आपको मेरी वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखिए दोस्तों, स्टार्ट कर रहे हैं, दो तो मैंने करवा दिए, अब तीसरे नंबर पे जो मेन इंपॉर्टेंट, चलो अब मानो या ना मानो, जितने भी फर्दर बचे हैं वो सारे के सारे अब करने हैं हमने। कि उसमें से आता है जैसे कि डोमेस्टिक सर्वेंट के लिए पैसा आपने दिया हो, यानी अगर एक एम्प्लॉयर आप अपने एम्प्लॉय को एक डोमेस्टिक सर्वेंट के रिगार्डिंग पैसा दे रहा है, और वो डोमेस्टिक सर्वेंट कौन हो सकता है, गार्डनर भी हो सकता है, स्वीपर भी हो सकता है, वॉचमैन भी हो सकता है। तो उसके रिगार्डिंग उसने उसके खर्चे पे कर दिए कि चलो तुम वॉचमैन रख लो, खर्चे मैं दे दूंगा। तो उस केस में एम्प्लॉयर ने जो आपको उस वॉचमैन, उस गार्डनर के खर्चे दिए थे, उतनी कॉस्ट, मतलब जितनी भी कॉस्ट उसने दी होगी, यानी जितनी एक्चुअल कॉस्ट एक एम्प्लॉयर ने उस पर्पस के लिए दी है आपको, वो सारी की सारी कॉस्ट आपकी परकिसिट की वैल्यू में ऐड हो जाएगी। तो नॉर्मल सी बात है, सिंपल सा आंसर है इसका कि जितनी एक्चुअल कॉस्ट एक एम्प्लॉयर ने अपने एम्प्लॉय को उस पर्पस के लिए दी है वही सारी ले लेनी है। इसमें कोई एग्जेम्पशन या कोई डिडक्शन करने की ज़रूरत नहीं है जब तक वो आपको कोई पैसा वापस नहीं कर देता, ठीक है। अब आता है कि नोट नंबर, आप नोट अगर देखना चाहते हो तो देख लो, वैसे इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है कि एक होते हैं स्पेसिफाइड एम्प्लॉयज़, एक होते हैं सारे एम्प्लॉयज़। मतलब अगर अब ये दोनों में फ़र्क क्या है वो आपको पढ़ के पता चल जाएगा कि अगर एक सर्वेंट है engage by employee and the employer and pay और पेड और reimburse the employee for wages of such servant, मतलब अगर आपको ये कह लो कि एम्प्लॉई ने उस सर्वेंट को रखा है और खर्चे मैं दे रहा हूँ, ठीक है, तो वो परकिसिट सभी एम्प्लॉयज़ के लिए इक्वल माना जाएगा। लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि मैंने, मतलब एक एम्प्लॉयर ने मिलके अपने एम्प्लॉय को परकिसिट दिया है इस चीज़ का कि मैं सर्वेंट दे देता हूँ, उसके खर्चे भी मैं पे कर देता हूँ, तुम उससे काम करवा लो जो करना है, तो उस केस में वो स्पेसिफाइड एम्प्लॉयज़ के लिए परकिसिट होगा, यानी कुछ स्पेसिफिक एम्प्लॉयज़ को ही मैंने वो परकिसिट दिया है, सभी को नहीं दिया। लेकिन अगर एक एम्प्लॉय खुद रख रहा है, उसके खर्चे मैं पे कर रहा हूँ, तो वो सभी के लिए परकिसिट एक साथ माना जाएगा, सभी एम्प्लॉयज़ के लिए, ठीक है। इसलिए perquisite in the hand of all employee और स्पेसिफाइड एम्प्लॉय, ये चीज़ें हैं।
अब आते हैं दूसरे परकिसिट के ऊपर आज के। वो क्या कहता है कि अगर एक एम्प्लॉयर आपको कोई गैस की फैसिलिटी दे रहा है, इलेक्ट्रिसिटी फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहा है या वाटर सप्लाई की फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहा है, तो उसमें दो केसेस हो सकती हैं। तो अगर हमने ये परकिसिट माना है कि सपोज करो एक एम्प्लॉयर ने क्या कहा, कह दिया कि चलो यार मैं अपने एम्प्लॉय को ना तुम्हें क्या देता हूँ, गैस की फैसिलिटी दे रहा हूँ या वाटर सप्लाई की फैसिलिटी के लिए पैसे दे रहा हूँ, तो वहाँ पे जो सप्लाई है, ध्यान से समझना, अगर वो सप्लाई है, if payment is made to agency supplying of gas, water and electricity, मतलब एम्प्लॉय को कहीं और से गैस सप्लाई हो रही है, कहीं और से वाटर सप्लाई हो रही है, कहीं और से इलेक्ट्रिसिटी मिल रही है, जो एम्प्लॉयर से रिगार्ड नहीं कर रहा, एम्प्लॉयर उससे लिंक नहीं है, तो वहाँ पे अगर पैसा दे रहा है एम्प्लॉयर उसके लिए, मतलब उसको कह रहा है कि तुम मत देना, तुम्हारे खर्चे मैं दे दूंगा उस केस में, तो वहाँ पे वो चीज़ जितना भी खर्चा उस एम्प्लॉयर ने उस एम्प्लॉय के रिगार्डिंग इस फैसिलिटी में किया होगा उतना ही खर्चा आपने ले लेना है। लेकिन अगर दूसरा केस है कि जहाँ पे सप्लाई उन रिसोर्सेज से आ रही है जो रिसोर्सेज एम्प्लॉयर के अपने ही हैं, मतलब एम्प्लॉयर के अपने बना, मतलब अपना, मतलब सपोज करो एम्प्लॉयर खुद ही उस एजेंसी का मालिक है, तो वहाँ पे वो चीज़ क्या होगी, वहाँ पे परकिसिट की वैल्यू को हमने कैलकुलेट करना है मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट पर यूनिट के हिसाब से। वहाँ पे जितनी वैल्यू दी होगी उतने हिसाब से नहीं लेना, वहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट लगेगी उस चीज़ की। तो ये दो केसेस हैं जहाँ पे आपको ध्यान से करना होगा इस परकिसिट को। अब इससे भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आगे शुरू होने वाले हैं, ध्यान से समझिएगा क्योंकि जिसमें से आपको क्वेश्चन में ज़्यादा नज़र आएंगी चीज़ें, जैसे कि free and concessional educational facilities. अब आप कई जनों क्या करेंगे, अलाउंसेज और इसमें कंफ्यूज हो सकते हैं, तो इस चीज़ को ध्यान रखना कि एजुकेशनल अलाउंस अलग से है और ये परकिसिट है। अगर एक एम्प्लॉयर ने क्या किया, एक अपने एम्प्लॉय को, मतलब कि अपने बच्चे के लिए क्या दे दिया, that is concessional educational facilities provide कर दी या फिर फ्री में एजुकेशनल फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर दी, तो उसको हम एक परकिसिट मान लेते हैं। और ये दो केसेस हो सकते हैं इसमें भी। कैसे कैसे, अगर एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन एम्प्लॉयर अपना है, मतलब एम्प्लॉयर का अपना है, मतलब मेरा सपोज करो अगर मैं एक एम्प्लॉयर हूँ, मेरा अपना एक क्या है इंस्टीट्यूशन है जहाँ पे मैं अपने एम्प्लॉय को कह रहा हूँ कि जाओ तुम अपने बच्चे को वहाँ पे पढ़ा दो फ्री में, अगर पढ़ाना चाहते हो तो मुझे कोई बात नहीं है, तो वहाँ पे मैंने उसे वो फैसिलिटी दी है फ्री में पढ़ने की, तो वो क्या है, एक परकिसिट है उस एम्प्लॉय के रिगार्डिंग। लेकिन अगर वहाँ पे कोई परकिसिट है तो वहाँ पे हमें कैसे वैल्यू पता चलेगी परकिसिट की कितनी लेनी है हमने, वहाँ पे हमने लेनी है cost of such education in similar institution and near of locality. मतलब जो सिमिलर इंस्टीट्यूशंस उसके रिगार्डिंग होंगे वहाँ पे कितनी कॉस्ट चल रही है उस केस में, उतनी हमने ले लेनी है। या एक चीज़ का ध्यान रखना है कि अगर वो जो हमने प्रोवाइड करी है फैसिलिटी फ्री में या कंसेशनल में, अगर उसकी वैल्यू 1000 रुपये पर महीने से भी कम है, यानी उसके बच्चों को हम उस कैटेगरी में पढ़ा रहे हैं जहाँ पे उसकी फ़ीस जो है मंथ की 1000 रुपये नहीं जा रही, तो ये परकिसिट की वैल्यू मानी ही नहीं जाएगी, मतलब ये परकिसिट आएगा ही नहीं, फिर नील वैल्यू जाएगी इसकी। लेकिन अगर 1000 रुपये से ज़्यादा है किसी की फ़ीस तो वहाँ पे उसकी वैल्यू को कंसीडर कर लिया जाएगा। ठीक है जी। अगर इसके अलावा वो मेरा एम्प्लॉय, मतलब मैं एक एम्प्लॉयर हूँ, मेरा वो स्कूल नहीं है, मैंने उसके किसी ऐसे स्कूल में अपने हिसाब से डाल दिया जहाँ पे मैंने कहा दिया कि चलो तुम पढ़ाओ, मैं पैसे दे दूँगा एट अ कंसेशनल रेट या एट अ फ्री में, मैंने उसे कहा तुम पढ़ाओ मैं पैसे दे दूँगा, जो कुछ भी ऐसा है, तो वहाँ पे क्या होगा, जितना खर्चा मैंने दिया होगा उतना ही खर्चा परकिसेट की वैल्यू में डाल देना है, that's it. ठीक है, तो ये तो बात बहुत सिंपल सी है। अब थोड़ा सा ध्यान देना है, कि अब फ्री और कंसेशनल टिकट्स का भी आपको नॉर्मल सी बात है, ये एक लाइन में लिखा हुआ है, इसी में, इसमें ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हाँ, एक चीज़ इसमें रोक कर मैं आपको बता देता हूँ जो सबसे ज़रूरी है कि अगर आपको free and concessional education facilities ही वैसे ही यहाँ पे आपने करना है, लेकिन ये जो फ्री एंड कंसेशनल टिकट वाला काम है ना, ये सिर्फ 2 या 3 जनों को मिलता है। ये सिर्फ 2 या 3 जनों को मिलता है। वो कौन कौन से हैं? Who is engaged in carriage of passenger और गुड्स, जो कैरेज पर्पस के लिए लगे हुए हैं एम्प्लॉयज़, किसके रिगार्डिंग, पैसेंजर्स या गुड्स के रिगार्डिंग, या फिर ऐसे एम्प्लॉय या किसी ऐसे एम्प्लॉयर को, ऐसे मेंबर ऑफ हाउस होल्ड को उसके या उसके किस पर्पस में, that is personal या प्राइवेट जर्नी के रिगार्डिंग, मतलब किसी ऐसे एम्प्लॉय को देना या किसी ऐसे एम्प्लॉय के हाउस होल्ड मेंबर को देना जो उसकी पर्सनल या प्राइवेट जर्नी के रिगार्डिंग हो और फ्री ऑफ कॉस्ट या कंसेशनल रेट पे हो। यानी फ्री ऑफ कॉस्ट के रिगार्डिंग जर्नी अगर कर रहा है कोई, उसका एम्प्लॉय करना चाहता है या कंसेशनल रेट पे करना चाहता है, तो उस केस में भी उस एम्प्लॉय को ये बेनिफिट दिया जा सकता है। तो ये दो ही ऐसे एम्प्लॉय है जहां पे आप ये वाला परकिसेट इस्तेमाल कर सकते हो, अदर कैटेगरी में ये परकिसेट की वैल्यू ऐड नहीं की जा सकती। सर हमने इतना तो पढ़ लिया अच्छे से, ठीक है। अब हमें ये बताइए कि इसके अलावा भी बहुत सारे परकिसेट्स अभी वैल्यू में बहुत कम मतलब आगे आने वाले हैं, जिसको आपने बहुत ध्यान से कंसीडर करना है। अभी तक परकिसेट को अगर आपने ध्यान से नहीं देखा तो अब ज़रूर देख लेना, क्योंकि अब जो आने वाले हैं, वैसे तो पिछले भी कोई ऐसे आ सकते हैं जो क्वेश्चन में आपको मिल जाएंगे, लेकिन अभी जो आने वाले हैं उसके ऊपर ज़्यादा फोकस कर लेना, क्योंकि ये ज़्यादातर चीज़ें आपको नज़र आएंगी जो अब से शुरू होने वाली हैं। सर कौन से? नंबर 1 पे आता है इंटरेस्ट फ्री और कंसेशनल लोन। अब यहाँ पे बहुत ध्यान से समझना है, क्या समझना है? अगर आपको इंटरेस्ट फ्री रेट के ऊपर लोन दिया जाता है, मतलब मैंने लोन दे दिया, एम्प्लॉयर ने एक लोन दे दिया, लेकिन उसके ऊपर इंटरेस्ट नहीं लिया या इंटरेस्ट कम रेट पे लिया, तो वहाँ पे क्या होगा, सम इक्वल टू इंटरेस्ट, जितना इंटरेस्ट आपका बनेगा, ठीक है, computed at the rate charge per annum by SEBI on the first day of relevant PY, मतलब PY के पहले दिन, मतलब PY के सबसे पहले दिन, यानी 1 अप्रैल को बात कर लो, जो SBI का क्या होगा, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का रेट उन्होंने डिसाइड करा होगा, उसमें से जितना इंटरेस्ट आपका बन रहा होगा उसे आपने ले लेना है, मतलब उसके साथ आपने मतलब उतना आपने कंप्यूट कर लेना है जितना बनेगा, ठीक है। और उसमें से अगर कोई वैल्यू आपकी लग रही होगी इंटरेस्ट की ऑलरेडी बन रही है, उसे बीच में से माइनस कर देना है। यानी इन शॉर्ट यहाँ पे आपने क्या ध्यान में देना है, SBI के फर्स्ट डे ऑफ कैटेगरी में इसमें आपने क्या ध्यान देना है कि SBI में जो भी आपका मेन पार्ट है, यानी first day of relevant PY in respect of loan for the same purpose, और किसके ऊपर लेना है, on maximum outstanding monthly balance के ऊपर। यानी कौन सा balance, means the aggregate outstanding balance for each loan on the last day of each month. हर महीने के एंड में जो आउटस्टैंडिंग बैलेंस आपका बनेगा उसके ऊपर आपने वो रेट लगा देना है जो SBI के पहले दिन के कंसीडर किया जाएगा, और जो आपने कंसीडर किया होगा उन दोनों को आपस में माइनस करने के बाद, ठीक है जी। This is the main point. अब आता है कि इसके अंडर ही आपको समझना है कि however no value will be charged, कोई वैल्यू चार्ज नहीं की जाएगी अगर वो लोन किसी ऐसे पर्पस में है जो मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए दिया जा रहा है एक एम्प्लॉय को, और स्पेसिफिक डिसीज़ के रिगार्डिंग कौन कौन सी, कैंसर हो गया या ट्यूबरक्लोसिस के रिगार्डिंग हो गया, और या फिर उस लोन की अगर अमाउंट 20,000 रुपये से ज़्यादा नहीं है तो वहाँ पे आप इस चीज़ को इस्तेमाल या इस चीज़ को परक्विजिट नहीं मानोगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आपको लोन 20,000 से कम दिया जाता है तो आप ये कहोगे कि सर ने तो बताया था कि भाई इसे परक्विजिट मानना है, तो गलत हो जाएगा। क्यों? सर ने ये भी बताया था कि 20,000 से नीचे वाला लोन के ऊपर परक्विजिट नहीं है, चाहे वो कंसेशनल रेट पे दिया हो, ठीक है। लेकिन इसके अलावा अगर मेडिकल ट्रीटमेंट है तब भी नहीं मानना, अगर सिंपल केस में है तो मान के चलना है और कैलकुलेशन ध्यान से करनी है, ठीक है। चलिए अब आता है फ्री एंड कंसेशनल फूड। अब आइए ज़रा ध्यान से समझने के लिए कि अगर आपको वर्किंग आवर्स में क्या है फूड के रिगार्डिंग, मतलब एक सिंपल सी बात है, एम्प्लॉयर एम्प्लॉय के अंदर जब आप बिजनेस में लगे हो तो फूड तो मिलता ही है, या फिर आपको कहीं पे एम्प्लॉयर कहता है चलो मेरे साथ लंच डिनर पे चलते हैं, ये वो है ना, तो वहाँ पे क्या करना है, वहाँ पे क्या होगा। देखो जी, अगर आपको टी एंड स्नैक्स मिल रहे हैं वर्किंग आवर्स के अंदर बिजनेस में तो बहुत अच्छी बात है, वहाँ पे आपको टैक्स, वहाँ पे आपको परक्विजिट की वैल्यू नहीं गिनी जाएगी, वहाँ पे आपको वो परक्विजिट भी नहीं दिया जाएगा, ठीक है, वो तो नॉर्मल सी रूटीन में है, मिलता रहेगा, ठीक है। लेकिन अगर आपको कोई खाने के लिए दिया जा रहा है ऑफिस में, यानी मील प्रोवाइड किया जा रहा है, तो वही ध्यान से करना वहाँ पे। क्यों? क्योंकि अगर आप वहाँ पे मील प्रोवाइड किया जा रहा है, एम्प्लॉयर आपको खुशी खुशी कोई मील दे रहा है, तो वहाँ पे परक्विजिट की वैल्यू गिनी जाएगी, ले ली जाएगी। अरे भाई कैसे लेनी है उन्होंने और कितने की लेनी है, देख लो भाई। income tax वाले क्या कर रहे हैं, वो कह रहे हैं 50 रुपये पर मील के ऊपर अगर आपको, मतलब एक मील के लिए 50 रुपये से ऊपर वाले के जितने भी एग्जाम्पशन मिलेगा आपको, मतलब 50 रुपये तक आपको माफ़ी है। उसके ऊपर अगर आपने मील खाया या मील लिया तो समझो वहाँ पे आपको टैक्स देना पड़ सकता है, मतलब वहाँ पे आपको परकिसेट की वैल्यू बन जाएगी और परकिसेट की वैल्यू के ऊपर टैक्स लग जाएगा, ठीक है। तो इन शॉर्ट क्या होगा कि परकिसेट की वैल्यू कब मानी जाएगी, जब 50 रुपये से ऊपर आपने मील ले लिया एक एम्प्लॉयर से। अब लेने में तो मना कर नहीं सकते, बन गई तो बन गई, ठीक है, तो ये ध्यान में रखना है। अब food and non alcoholic beverages में क्या है, अगर आप रिमोट एरिया में दे रहे हो तो भी वहाँ पे परकिसेट नहीं माना जाएगा अगर आप वर्किंग एरिया में काम कर रहे हो, ठीक है। लेकिन अब जो वर्किंग आवर्स है, अरे भाई उसमें एक चीज़ ध्यान रख लेना, कुछ कहेंगे कि वर्किंग आवर का मतलब ओवर टाइम को कंसीडर नहीं करना है, तो income tax वाले कहते हैं ज़रा रुको, अरे अकेला ओवर टाइम छोड़ो, वर्किंग ऑन हॉलीडे भी बीच में ऐड हो जाएगा। अब बताओ क्या करना है, कुछ नहीं, बस मान के चलो आगे। क्या करना है, over time plus working holiday दोनों को ऐड कर लो बीच में, तो वर्किंग आवर बनेगा। नहीं तो भाई कौन कह रहा है जो ओवर टाइम नहीं लेना उसे को income tax की बुक पढ़ के आए, ठीक है जी। तो ध्यान रखना है ओवर टाइम और वर्किंग हॉलीडे बीच में ऐड करना है, ठीक है, नहीं तो income tax नाराज़ हो जाते हैं। चलो अब आते हैं आगे वैल्यू ऑफ गिफ्ट। अब कोई आपको गिफ्ट दे देता है एम्प्लॉयर, तो क्या उसे खुशी खुशी ले लोगे? अरे रुको, पहले जान लो कि परकिसेट की वैल्यू कैसे लेते हैं उसमें। तो वैल्यू ऑफ गिफ्ट और वाउचर अगर आपको वहाँ पे लेनी है परकिसेट की, तो जितना गिफ्ट होगा उतने के लिए लेनी है। पर however in case of kind और कैश कुछ भी कह लो, गिफ्ट आपको मिल रहा है, अगर उसकी वैल्यू 5000 से नीचे नीचे है तो भाई आपको परकिसेट की वैल्यू नहीं लेनी। मतलब 5000 तक आपको एग्जेम्पशन है, 5000 तक का गिफ्ट ले लो एम्प्लॉयर से तो कोई बात नहीं, बल्ले बल्ले हमें खुशियाँ मिलेंगी। लेकिन अगर एक एम्प्लॉय अपने एम्प्लॉयर से 5000 से ज़्यादा का गिफ्ट ले रहा है, अब खुशी खुशी ले तो लेगा, पर उसकी परकिसेट की वैल्यू बन जाएगी 5000 से अगर ज़्यादा हुआ तो। कोई बात नहीं, आप ले लो, बाद में, बाद में देखेंगे, ठीक है ना। चलो, पर ज़्यादा बड़ा भी मत लेना ना, कोई देता भी नहीं है वैसे। चलो, value of credit card expenses. अब क्रेडिट कार्ड एक्सपेंसेस में कितना है? अरे भाई जितना खर्चा आपके क्रेडिट कार्ड खर्चे बनेंगे, यानी कि जितने भी बनेंगे, कैसे लेने हैं आपने, टोटल एक्सपेंसेस सारे ले लेने हैं विद इंक्लूडिंग मेंबरशिप और एनुअल फीस दोनों को ऐड करके। और उसमें से अगर ऑफिशियल पर्पस के कुछ खर्चे थे पहले उसे माइनस करो, अगर कुछ खर्चे आपने अपने एम्प्लॉयर को वापस करे हैं वो भी माइनस करो, then after कोई वैल्यू बनी है वो आपकी इस केस में परकिसेट की वैल्यू डाल दी जाएगी। किस केस में? जब आप क्रेडिट कार्ड के खर्चे भी आपका एम्प्लॉयर आपके दे रहा होगा तब, ठीक है। यानी एक एम्प्लॉय के पास क्रेडिट कार्ड है, उसके खर्चे भी कौन दे रहा है, एम्प्लॉयर दे रहा है, तब ये परकिसेट गिना जाएगा, ठीक है। अगर ऐसा ही सेम केस क्लब एक्सपेंडिचर में हो तो वहाँ पे भी सेम टू सेम करना है जो आपने ऊपर करा, कोई चेंज नहीं है ज़्यादा, ठीक है। चलो, अब बात करते हैं मूवेबल एसेट को यूज़ करने की और नीचे आता है ट्रांसफ़र करने की। दोनों में बेटा कंफ्यूज मत हो जाना, नहीं तो बात ख़त्म हो जाएगी वहाँ पे। तो यूज़ अगर करें हैं मूवेबल एसेट को, आपने यूज़ करा है तो ध्यान रखना कि अगर तो आप कंप्यूटर और लैपटॉप यूज़ कर रहे हो ऑफिस के, तो भाई भूल जाओ, कुछ नहीं देना है आपने, कुछ परकिसेट नहीं माना जाएगा। तो वहाँ पे याद रखो हर ऑफिस और हर ऑफिस में कंप्यूटर लैपटॉप तो चलता ही है ना, तो परकिसेट नहीं गिना जाएगा। लेकिन भाई अगर कुछ और अदर चीज़ आपने यूज़ करी या आपको यूज़ करने के लिए दे दी गई तो ध्यान रखिएगा वहाँ पे आपकी परकिसेट की वैल्यू गिन ली जाएगी, जो चीज़ आपने ऐसी यूज़ करी है जो एम्प्लॉयर ने आपको यूज़ करने के लिए दी है, एक्सेप्ट लैपटॉप और कंप्यूटर। उसमें कैसे वैल्यू गिनी जाएगी, जितनी कोई चीज़ आपको दी है उसकी एक्चुअल कॉस्ट का 10% या तो ले लेना है, या अगर वो चीज़ रेंट पे है तो जितना रेंट बनेगा वो ले लेना है, या फिर जितना चार्ज होगा वो ले लेना है। इन तीनों चीज़ों में से जो चीज़ गिवन होगी वो ले लेनी है। बस ध्यान से करना है इस चीज़ को कि ये केस है यूज़ ऑफ मूवेबल एसेट का। पर भाई अगर आता है ट्रांसफ़र केस तो डेप्रिसिएशन उठा के मार देनी उसके बीच में, ठीक है। क्या करना है, अगर आपके कंप्यूटर या कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस आती है बीच में तो भाई बहुत ज़्यादा महंगी होती है, तो 50% depreciation written down value method के अनुसार उसे ले लेना है, ठीक है। अगर आप मोटर कार का इस्तेमाल कर रहे हो तो 20% on the written down value उस एसेट के ऊपर ऐड करते रहना है अपनी परकिसेट की वैल्यू के लिए। लेकिन भाई इसके अलावा भी अगर कुछ चीज़ बीच में आ जाती है तो उसके लिए 10% किस बेस पे, स्ट्रेट लाइन मेथड के बेस पे। तो इन तीनों में डिफरेंस समझ लेना, पहले दो रिटर्न डाउन में है और नीचे वाला स्ट्रेट लाइन में है, ठीक है। कौन कौन सी वैल्यू 50, 20 और 10 के हिसाब से लेना है। कौन कौन के ऊपर, इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर के ऊपर, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स और computer, motor car and other movable assets. लेकिन ये किस केस में है, ट्रांसफर के केस में, ठीक है। चलो एक इंपॉर्टेंट चीज़, अगर टेलीफोन के खर्चे भी आपका एम्प्लॉयर आपके पे कर रहा है, अरे भाई माफ़ करो एम्प्लॉय को, कभी तो माफ़ कर दिया। टेलीफोन के खर्चे अगर पे करेगा तो उसमें परकिसेट की वैल्यू नहीं मानी जाएगी, ठीक है। चलो अब एक लास्ट टॉपिक, लास्ट परकिसेट के लिए जान लेते हैं जल्दी से कि वैल्यूएशन ऑफ स्पेसिफाइड सिक्योरिटी और स्वेट इक्विटी शेयर्स। अरे भाई अगर स्वेट इक्विटी शेयर या स्पेसिफाइड सिक्योरिटीज़ की बात की जाती है, अगर शेयर्स RSE यानी रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड होंगे तो भाई याद रखना कि वहाँ पे फेयर मार्केट वैल्यू आपकी कौन सी होगी, be the average of opening and closing price of the share on that day.
उस दिन को, मतलब जो एक्सरसाइजिंग ऑफ the option वाला दिन होगा, जिस दिन आप अपने ऑप्शन को एक्सरसाइज करोगे उस दिन को जो ओपनिंग और क्लोजिंग पीरियड जो होगा आपका प्राइस, उसकी एवरेज आपने अपनी फेयर मार्केट वैल्यू मान लेनी है। लेकिन बेटा जी एक चीज़ ध्यान रखना, अगर ये एक रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड है तब, लेकिन अगर मोर देन में हुआ तो सर क्या करेंगे? तो उसमें कुछ नहीं करना, सेम किस्सा चलाना है और सेम चीज़ हर एक की निकाल के जिसका प्राइस सबसे ज़्यादा होगा वो ले लेना है। क्या ले लेना है? जिसकी ट्रेडिंग सबसे ज़्यादा होगी उस हिसाब से उसको ले लेना है, ठीक है, ये ध्यान में रखना है। अब सर इतना आपने बताया, अगर मैं ये कह दूं कि जिस दिन आपने एक्सरसाइज करा ऑप्शन उस दिन अगर हॉलीडे होनी हुई, या फिर कह लो जिस दिन को करना हुआ उस दिन अगर हॉलीडे हुई, मार्केट बंद हुई, तो क्या करना है? तो भाई जिस दिन आपका एक्सरसाइज होना होगा उससे पिछला दिन जो वर्किंग डे होगा वो ले लिया जाएगा, अगला नहीं, ठीक है। इस केस में ध्यान रखना, पिछला दिन लिया जाता है, अगला नहीं, वेट मत करते रह जाना, मारे जाओगे बीच में, ठीक है। चलो, अगर सर लिस्टेड ही ना हुआ तो बताइए क्या करना है? तो सर अगर लिस्टेड ही ना हुआ तो ध्यान रखना है कि FMV shall be such value of the share in the company as determined by merchant banker. अगर आपका रिकॉग्नाइज नहीं हुआ या आपने लिस्टेड वहाँ पे नहीं कराया तो भाई जो मर्चेंट बैंकर कहेगा उस दिन को डेट पे क्या आपका प्राइस था, वही मर्चेंट बैंकर की बात मान के आपने ले लेना है, बस इतना सा काम है, यही तो करना है, ठीक है। चलिए, तो अब आपके जितने Perquisities मैंने करवाने थे ये डिटेल सारी परकिसिट की यहाँ पे आज ख़त्म हुई है, ठीक है। तो ध्यान रखना दोस्तों कि हर परकिसिट में क्या क्या चीज़ें ज़रूरी है, कैसे कैसे फोकस करना है। I hope आपको सारे जितने भी बचे हुए Perquisities थी उनकी भी लिस्ट को अच्छे से ध्यान में रख लिया होगा और समझ आ गया होगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, बस आज की वीडियो में इतना ही मिलेगा। अगली आने वाली वीडियोस का इंतज़ार करिएगा, आपको ऐसे ही और बहुत सारी सैलरीज के अभी मिलने बाकी हैं और बहुत income tax अभी बाकी है, ठीक है। तो thank you so much दोस्तों, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you very much, have a nice day.